Good morning to all. Today we will discuss about format paintbrush. But इसे स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए सो दैट कंप्यूटर से रिलेटेड सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें। ओके, तो हमने प्रीवियस क्लास में देखा था कि कौन-कौन सा डिफरेंट फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं और भी बहुत सारे टॉपिक्स देखे थे। आज हम लोग देखेंगे format paint brush. Format paint brush is a tool which is used to apply the same formatting which would have been previously done on particular content. Format paint brush उसे बोलते हैं, ये एक टूल है जो एम एस वर्ड में टूल प्रोवाइड होता है। मान लीजिए कि हमें हेडिंग लिखना है, ये तो हम नॉर्मल हेडिंग लिखे हैं रेड पेन से, ठीक है। इसमें हम मान लीजिए कि स्टाइल अप्लाई किए हैं, कंप्यूटर के केस में हम स्टाइल अप्लाई किए हैं, बोल्ड अप्लाई किए हैं, अंडरलाइन किए हैं, तो इसमें थोड़ा सा मेरा टाइम गया है, ठीक है। उसी तरह मान लीजिए मेरे पास हंड्रेड थाउजेंड पेज है, सबका हेडिंग देना है और इसी फॉर्मेट में देना है, उसका रेड कलर होना चाहिए, अंडरलाइन होना चाहिए, बोल्ड होना चाहिए, उसका स्टाइल अलग होना चाहिए। तो अगर हम इतना करने जाएंगे तो मेरा टाइम वेस्ट हो सकता है। तो एम एस वर्ड एक ऐसा फीचर प्रोवाइड करता है फॉर्मेट paintbrush. जैसे ही हम क्या करते हैं, इस टेक्स्ट को कॉपी करेंगे और दूसरे टेक्स्ट में, मतलब यहाँ अगर हम पेस्ट करते हैं तो मेरा इसी फॉर्मेट में मेरा दिखने लगेगा। ऐसा नहीं है कि ये चीज़ कॉपी होके यहाँ पेस्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं, फॉर्मेट बस कॉपी पेस्ट होगा, मतलब कि ये रेड कलर में दिखने लगेगा कलर, फिर से इसका स्टाइल भी चेंज हो जाएगा, ठीक है, अंडरलाइन भी हो जाएगा, जो जो यहाँ फॉर्मेट हमने अप्लाई किया है वो वो नज़र आएगा, ठीक है। जैसा कि आप लोग डेफिनेशन में भी देख सकते हैं, format paint brush is a tool which is used to apply the same formatting which would have been previously done on particular content, ठीक है। तो सबको ये क्लियर है। तो हम लोग practical में भी समझ लेते हैं कि देखते हैं कि फॉर्मेट paintbrush आखिरकार होता क्या है। ओके,
फॉर्मेट paintbrush अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें कुछ टेक्स्ट टाइप करना होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं कि दो टेक्स्ट मैंने टाइप किया है, ये दोनों में इंडिया लिखा हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाले इंडिया में कुछ फॉर्मेटिंग यूज़ कर लेते हैं, जैसे कि बोल्ड, इटैलिक, ये सब, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे। क्या करना है, दोनों जे-, जैसे कि देख रहे हैं कि दोनों सेम टेक्स्ट है, टेक्स्ट को सबसे पहले सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट किया, उसके बाद बहुत सारा फॉर्मेटिंग अप्लाई किया, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, फिर से कलर भी चेंज किया इसका, ठीक। और इसका साइज़ भी थोड़ा बड़ा कर देती हूँ, तो फिर इसका साइज़ भी थोड़ा बड़ा हो गया।
तो ये सारे टेक्स्ट फॉर्मेटिंग मैंने अप्लाई किया है। अब सेम जो है सेकंड वाले इंडिया में कॉपी पेस्ट करना है, तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा कि हम फॉर्मेट paintbrush का यहाँ यूज़ करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे कि हम लोग जिसमें फर्स्ट वाले टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे फॉर्मेट paintbrush में। तो हम लोग जैसे ही क्लिक करते हैं तो क्या होता है कि कर्सर फॉर्मेट paintbrush के फॉर्म में दिखने लगेगा, जैसे कि आपको दिख रहा है। और जो टेक्स्ट में हमें अप्लाई करना बस उसे सेलेक्ट करके छोड़ देना है। तो देखिए सेम फॉर्मेट अप्लाई हो गया। तो यही है फॉर्मेट paintbrush, जिसके हेल्प से हम लोग फॉर्मेट को कॉपी करते हैं।
तो हमने practical में देख लिया, तो अब हम लोग देखते हैं इसका स्टेप की कॉपी में हम कैसे लिख सकते हैं। तो step to apply format paintbrush, तो सबसे पहला स्टेप है सेलेक्ट द फॉर्मेट टेक्स्ट। जैसा कि आपने practical में देखा कि सबसे पहले हमें टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है, उसके बाद किसमें क्लिक करना है, click on format paintbrush tool which appear in home. Home tab में अपीयर होगा, उसे paintbrush को क्लिक करना जो ऐसा दिखता है। ओके, अब स्टेप थ्री में the mouse pointer will change into the shape of format paintbrush, मतलब माउस का shape ऐसा दिखने लगेगा फॉर्मेट paintbrush की तरह, ठीक है। Select over the new text on which the same format has to be done, और जहाँ भी हमें वैसा फॉर्मेट अप्लाई करना है वहाँ उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे तो वो उस फॉर्मेट में चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपने practical में देखा, ठीक है। तो अगर एग्ज़ाम में आएगा तो आप ऐसा स्टेप लिखिएगा, सबको क्लियर है। अब हम लोग मूव करते हैं पेज ब्रेक। पेज ब्रेक क्या होता है? Page break is a mark of separation between two pages where one page end and the other begins. बोला जा रहा है हम लोग का डायरी है या कॉपी है, पेन है, तो उसमें क्या होता है, पेज हम लोग को अगर ये पूरा पेज भर जाता है तो हम लोग क्या बस टर्न करते हैं और लिखना शुरू कर देते हैं। पर कंप्यूटर के केस में ऐसा नहीं होता है। स्टार्टिंग में एम एस वर्ड में अगर खुलते हैं तो बस हमें एक सिंगल पेज नज़र आता है। अगर और भी पेज चाहिए होता है और भी, तो उसके लिए हमें पेज ब्रेक ऑप्शन का यूज़ करना होता है, ठीक है। जैसा कि आप डेफिनेशन में देख सकते हैं, page break is a mark of separation, मतलब ये सेपरेट करता है एक पेज को दूसरे पेज से, between two pages where one page ends and the other is begins, जहाँ की दूसरा पेज खत्म होता है, जैसे कि ये खत्म हो रहा है और यहाँ पे दूसरा स्टार्ट हो रहा है। ओके, तो देख लेते हैं पेज ब्रेक का स्टेप्स और practical देख लेते हैं कि आखिरकार पेज ब्रेक बोलते किसे हैं। ओके।
पेज ब्रेक का सबसे पहला स्टेप है एम एस वर्ड को ओपन करना, ओके। उसके बाद जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने कुछ टेक्स्ट टाइप करके रखा हुआ है, तो ये पेज पूरा फुल हो गया, हमें नेक्स्ट पेज चाहिए। तो हम क्या करेंगे, पेज लेआउट में क्लिक करेंगे, उसके बाद ब्रेक में क्लिक करेंगे तो देखिए पेज मेरा ब्रेक हो गया। तो यही इसका स्टेप है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरा पेज ब्रेक हो चुका है। और हम लोग अदर पेज में भी जाके देख सकते हैं। और जहाँ याद रखना है, जहाँ हमें ब्रेक चाहिए वहाँ कर्सर होना चाहिए, ओके। तो फिर मेरा पेज ब्रेक हो जाएगा, ठीक है।
जैसा कि हमने practical में देख लिया, अब हम लोग स्टेप्स देखते हैं। अगर एग्जाम में आता है तो हम कैसे लिखेंगे। Step to insert page break. सबसे पहला स्टेप है create your document in M S Word. सबसे पहला कि सबसे पहले क्रिएट करना है, ठीक है। वैसे बिना क्रिएट किए भी आप पेज ब्रेक अप्लाई कर सकते हैं, पर डॉक्यूमेंट अगर हम लोग पूरा फिल हो गया, फिर हम लोग का न, एक पेज का ज़रूरत है, उस टाइम अगर पेज ब्रेक यूज़ कर रहे हैं तो भी ठीक है, ठीक है। Click on page layout option. उसके लिए सबसे पहले जाना है पेज लेआउट ऑप्शन में, होम टैब, insert टैब, जैसे कि आप सबसे ऊपर विजिबल होता है मेन्यू बार में, वहाँ पेज लेआउट में क्लिक करना है। उसके बाद क्या किसमें क्लिक करना है, click on page break option. और पेज ब्रेक ऑप्शन में जैसे ही हम क्लिक करेंगे मेरा पेज ब्रेक हो जाएगा, जैसे कि हमने practical में देखा, ओके। अब नेक्स्ट मूव करते हैं changing case. Word processor provide option to interchange the cases of alphabets. तो चेंजेस, चेंजिंग केस का मतलब क्या होता है कि हम लोग के कंप्यूटर में अलग-अलग केसेस रहता है। जैसे कि फर्स्ट देखते हैं हम लोग sentence case. This option enables to keep the first alphabet of every sentence is upper case. क्या होता है कि एम एस वर्ड में जो कुछ भी हम लोग टाइप करते हैं तो क्या करता है कि फर्स्ट लेटर बड़ा रखता है, तो उससे बोला जा रहा है क्या, सेंटेंस केस। हमेशा वैसे हम लोग ग्रामेटिकली भी देखा जाए तो हम लोग जब भी कुछ लिखते हैं तो फर्स्ट लेटर बड़ा लिखते हैं, कैपिटल लिखते हैं, ठीक है। तो कंप्यूटर में भी ये केस क्या प्रोवाइड करता है, फर्स्ट लेटर को बड़ा। अब नेक्स्ट देखते हैं toggle case. This option enables to change the upper case alphabet to lower case and vice versa. बोला जा रहा है कि टोगल केस के हेल्प से जो छोटा है, मान लीजिए कि देखिए ऑप्शन ये सारा स्मॉल लेटर में है, इसको हम लोग बिग भी कर सकते हैं और बिग को स्मॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ऑप्शन ये स्मॉल है तो इसको O P T I O N capital letter में भी लिख सकते हैं, स्मॉल भी में भी लिख सकते हैं टोगल केस के हेल्प से, ओके। अब नेक्स्ट देखते हैं क्या है, इंसर्टिंग पिक्चर। हम लोग एम एस वर्ड का एक फीचर है कि हम लोग इसमें पिक्चर भी इंसर्ट कर सकते हैं। तो उसका क्या स्टेप्स है, क्या practical है, कैसे होता है, वो पहले सबसे पहले हम लोग practical में देख लेते हैं, ओके।
पिक्चर इंसर्ट करने का सेम प्रोसेस, पहला प्रोसेस है एम एस वर्ड को ओपन करना, जैसा कि मैंने ओपन किया और देख सकते हैं कि मैंने कुछ टाइप करके रखा हुआ है। तो मान लीजिए कि इसके बीच में मुझे पिक्चर इंसर्ट करना है, तो मैं थोड़ा सा स्पेस दे देती हूँ सो that कि पिक्चर अच्छे से एडजस्ट हो जाए। उसके बाद मैं क्या करूँगी कि सबसे पहला स्टेप क्या है, इंसर्ट टैब में क्लिक करना। तो इंसर्ट टैब में मैंने क्लिक किया, उसके बाद क्या होगा, ये पिक्चर ऑप्शन सबको विजिबल है, तो ये पिक्चर ऑप्शन नज़र आया और हम लोग अपना डिज़ायर पिक्चर सेलेक्ट करेंगे। तो मैंने एक पिक्चर सेलेक्ट किया, ठीक है। जैसे ही सेलेक्ट किया उसके बाद इंसर्ट टैब में हम लोग क्लिक करते हैं तो मेरा पिक्चर इंसर्ट हो जाता है। अब इसे हम लोग रिसाइज भी कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं अपने स्क्रीन के हिसाब से। तो ऐसे हम लोग पिक्चर इंसर्ट करते हैं, ठीक है। अब हम लोग स्टेप्स देखते हैं कॉपी में।
कि हमने practical में देख लिया, तो अब हमें कॉपी में भी देख लेते हैं कि कौन-कौन सा स्टेप कैसे कैसे लिखना है। Okay, step to insert picture. सबसे पहला स्टेप है एम एस वर्ड को ओपन करना है और insert टैब में क्लिक करना है। उसके बाद क्या करना है, choose your desire picture that with your location. बोला जा रहा है जिस लोकेशन में आपका पिक्चर है लोकेशन को सेलेक्ट करना है और अपना डिज़ायर पिक्चर को सेलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे ही आप ओके, कहीं कहीं ओके रहता है या कहीं कहीं insert रहता है, ठीक है, तो ओके भी हो सकता है insert भी। जैसे ही आप ओके और insert में क्लिक करेंगे तो हमारा पिक्चर insert हो जाएगा, जैसा कि हमने practical में भी देख लिया। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं इंसर्टिंग shape. बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट शेप्स होते हैं जो कि एम एस वर्ड में हम लोग इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि इमोजीज और, और भी बहुत सारे practical में देख लेते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि इसका स्टेप कॉपी में कैसे लिखना है।
shape insert करने का भी सेम प्रोसेस है। सबसे पहले एम एस वर्ड ओपन करना है, उसके बाद insert टैब में क्लिक करना है, उसके बाद shape में क्लिक करना है। देख रहे हैं कि मेरे पास इतने सारे shape अवेलेबल है, तो हम कोई सा भी shape हम चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने एक shape चूज़ किया, उसके बाद कर्सर को ड्रैग करना है और देखिए ये मेरा shape ड्रॉ हो चुका है, ठीक है। अब तो ऐसे होता है। मान लीजिए कि दूसरा भी एक shape मैं ड्रॉ करती हूँ, तो मैं फिर से shape में क्लिक किया, उसके बाद एक shape चूज़ किया, उसके बाद लॉन्ग प्रेस करके ड्रैग किया और ये रहा मेरा shape insert हो गया। तो ये था स्टेप shape insert करने का। ओके, अब हम लोग कॉपी में देखते हैं।
जैसा कि हमने practical में भी देख लिया, अब हम देखते हैं कि अगर ये एग्ज़ाम में आता है तो इसके स्टेप्स कैसे लिखते हैं। ओके, तो स्टेप वन क्या है, open M S Word, after that click on insert tab. सबसे पहले एम एस वर्ड ओपन करना और insert टैब में क्लिक करना। जैसे ही हम लोग क्लिक करेंगे सब मेन्यू अपीयर्स होगा, उसमें हमको shape ऑप्शन में क्लिक करना है, जैसे कि हमने practical में देखा। उसके बाद अपना डिज़ायर shape को चूज़ करना है और जैसे ही हम ओके में क्लिक करेंगे तो मेरा shape insert हो जाएगा। ओके, तो ये था स्टेप। अब हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं इंसर्टिंग mathematical expression. उसके लिए क्या practical है वो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग स्टेप करेंगे। ओके,
mathematical equation insert करने का सबसे पहला प्रोसेस है एम एस वर्ड को ओपन करना है। उसके बाद जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने एम एस वर्ड ओपन किया, उसके बाद insert टैब में मैंने क्लिक किया, उसके बाद देख रहे हैं इक्वेशन में क्लिक किया, ठीक है। तो यहाँ मेरे पास बहुत सारा mathematical इक्वेशन नज़र आ रहा है। मैथ्स में जो सिंबल हम लोग यूज़ करते हैं वो नज़र आ रहा है, under root, one by half, sigma, pi, वो सब सब नज़र आ रहा है। तो हम लोग को जो यूज़ करना होगा वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो मान लीजिए कि मुझे एंगल insert करना है, तो देखिए ये एंगल का साइन मेरे पास अवेलेबल है, बहुत सारा यहाँ सिंबल है, वो सब में से मैंने चूज़ किया और angle A B C type किया। तो ऐसे mathematical expression insert किया जाता है। ओके,
जैसा कि हमने practical में देख लिया, अब हम लोग देखते हैं इसका स्टेप। सबसे पहला क्या है, click on insert tab. Insert tab में क्लिक करना है, उसके बाद क्लिक ऑन इक्वेशन ऑप्शन। जैसे हम लोग insert टैब में क्लिक करेंगे तो हमें इक्वेशन ऑप्शन नज़र आएगा, ठीक है। तो हम उसमें क्लिक करेंगे और choose your desire mathematical expression and click on it. जैसे ही आ, हम इक्वेशन ऑप्शन में क्लिक करेंगे बहुत सारा mathematical expression हमें नज़र आएगा। जो भी हमें ज़रूरत है उसमें हम क्लिक करेंगे, ओके। और उसके बाद क्या करेंगे, क्लिक ऑन ओके बटन में, और उसके बाद हम लोग क्लिक ऑन ओके बटन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो मेरा mathematical expression insert हो जाएगा। ओके, ये था स्टेप्स। अब हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं, that is text wrap. Text wrap क्या होता है? Text wrap is a feature that helps to justify the placement of justify the placement of text in and around the object, image, diagram, shape, etc. बोला जा रहा है टेक्स्ट रैप एक ऐसा फीचर है जिसमें कि हम लोग इमेज, नॉर्मली अगर हम लोग इमेज insert करते हैं तो यहाँ इमेज नज़र आएगा, पर मान लीजिए कि हमें इस टेक्स्ट के पीछे इमेज अगर डालना है तो उसके लिए टेक्स्ट रैप का यूज़ करते हैं। जैसे कि आ, एक बुक में देखते हैं कि क्या हम, मैं बोलना चाहती हूँ, इस बुक में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले कुछ भी लिखा हुआ और इसके पीछे कौन सा टेक्स्ट है, प्लस का साइन है, नज़र आ रहा है सबको, ये प्लस का साइन है। तो ये हाईलाइट हो रहा है क्या, ये एक इमेज है पर इसके ऊपर टेक्स्ट है, तो इसी को बोला जा रहा है टेक्स्ट रैप। जब भी हम लोग इमेज को या तो वर्ड के टेक्स्ट के पीछे अप्लाई करते हैं या उसके ऊपर या किसी कॉर्नर में अप्लाई करते हैं, ठीक है, तो उससे बोला जा रहा है क्या, टेक्स्ट रैप बोला जाता है, ठीक है। जैसे कि डेफिनेशन में फिर से हम लोग देख लेते हैं, text wrap is a feature that helps to justify the placement of text in and around an object. बोला जा रहा है ऑब्जेक्ट के अराउंड जब भी हम लोग टेक्स्ट को रैप करते हैं तो उसे बोला जा रहा है text wrap. It enables to place the text in front, behind and around an object. जैसा कि मैंने बोला कि टेक्स्ट उसके बिहाइंड हो सकता है, बिहाइंड का मतलब ऐसा, और नहीं तो अराउंड हो सकता है, जैसे कि अराउंड में ये कॉर्नर में है इमेज, ठीक है, अराउंड हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग प्रैक्टिकल में भी देख लेते हैं कि आखिरकार टेक्स्ट रैप बोलते किसे हैं, उसके बाद हम स्टेप्स देख लेंगे।
टेक्स्ट रैप का सबसे पहला स्टेप है एम एस वर्ड ओपन करना है और कुछ टेक्स्ट टाइप करके रखना है, जैसे कि आपको नज़र आ रहा है। अब उसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे insert मेन्यू में, उसके बाद हम कुछ इमेज चूज़ कर लेते हैं। मान लीजिए कि मैंने ये इमेज insert किया, ये देखिए मेरा इमेज insert हो गया। मैं इसे रिसाइज कर लेती हूँ अपने स्क्रीन के हिसाब से, अपने डॉक्यूमेंट के हिसाब से। तो मैंने इसे रिसाइज कर लिया, जैसे कि देख रहे हैं। फिर जब ये रिसाइज हो जाएगा तो जैसे कि आपको सबसे ऊपर फॉर्मेट मेन्यू नज़र आ रहा होगा, तो फॉर्मेट मेन्यू में जब हम लोग क्लिक करेंगे टेक्स्ट रैप में, देख रहे हैं कि टेक्स्ट रैप तो बिहाइंड है, फिर अपर लोअर ऐसे है, तो हम लोग बिहाइंड में क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट हमारा हाईलाइट होगा और इमेज चला जाएगा टेक्स्ट के पीछे। उसी तरह बहुत सारा ऑप्शन है, अगर ऊपर में रखना चाहते हैं इमेज को तो ऊपर भी रख सकते हैं। तो ये सारा ऑप्शन है जिसके हेल्प से हम लोग टेक्स्ट को रैप करते हैं। मतलब क्या करते हैं कि टेक्स्ट को इमेज के अकॉर्डिंग हम लोग फॉर्म करते हैं, जैसे कि मैंने थ्योरी क्लासेस में बताया। देखिए किसी भी एंगल में रोटेट किया जा सकता है, बिहाइंड किया जा सकता है, इसे अलाइन भी किया जा सकता है, ठीक है, पोजीशन भी चेंज किया जा सकता है।
जैसा कि हमने प्रैक्टिकल में देख लिया, अब हम स्टेप्स देखते हैं। सबसे पहले क्या है, click on insert tab. Insert tab में क्लिक करना है, sub menu appears, sub menu appears होगा। उसके बाद after that click on picture option, picture option में क्लिक करना है and choose your desire option, sorry desire picture, ठीक है, अपना डिज़ायर पिक्चर सेलेक्ट करना है। उसके बाद स्टेप थ्री में क्या है, क्लिक ऑन फॉर्मेट। जैसे ही हम लोग पिक्चर सेलेक्ट करेंगे, insert कर लेंगे, तो हम लोग को फॉर्मेट ऑप्शन नज़र आएगा मेन्यू बार में। उसमें क्या रहेगा ऑप्शन, टेक्स्ट रैप टेक्स्ट का ऑप्शन अवेलेबल होगा, तो उसमें हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो वो मेरे पास वेरियस ऑप्शन अवेलेबल रहेगा। वेरियस ऑप्शन अपीयर्स, तो उसमें से हमको चूज़ करना है, या आइदर बिहाइंड, जैसे कि आपने प्रैक्टिकल में देखा, आइदर बिहाइंड या कॉर्नर या अराउंड, तो वो ऑप्शन जैसे ही हम लोग क्लिक करेंगे तो मेरा टेक्स्ट रैप हो जाएगा। ओके, तो आज हमने बहुत कुछ कवर किया, ठीक है। आज के लिए इतना ही। Now we will end this session. If you have any doubt then ask me in comment section and don't forget like, share and subscribe. If you want today's note then link is available in description box. Thank you for watching.